आरे जिक पट्क मैं ते रही इंपिदार कर रहा था क्यों इसलिए कि आज ये ड्रामा है तुझे बड़ी हुश्यरी से काम करना पड़ेगा कहीं ऐसा नहों के भाना ही पूट जाए आप फिगर ना कीजे राजन गुरू आज मास्टी जी आएंगे भी निए इसलिए आज उनको ये बताना है पहले पेड़ बना या बीच अगर आएंगे तो चार घंटे लग जाएंगे सुचते सुचते जा तुम ड्रामा के बिल्कुल ठीक है अच्छा मैं जला अच्छा आज महीना पूरा हुआ लहाज़ा मेरी फीच तेह हो जानी चाहिए में तेह हो जानी की बात क्या है जो आप फरमाएं वो हादर कर दिया जाए सौ रुपया महावार नहायत मुनासिब मिर्जा जी सरकार मास्टर साब की खिदमत में सौ रुपय पेश कर दो बहुत बेतर मुझे याज़ दीजिए एक मीटिंग में शर्क करना है जी नहीं जाने से पेशतर ये भी मुलाज़ा फरमा लीजी कि मैंने आपके लड़के को क इतना बदल दिया ठीक है अगर फंच मिनिट में काम हो जायतों कोज रज नहीं है वे आई नमस्ते मस्टर जी नमस्ते आउ परे महां तुम भी मास्टर साब की कार गुजारी देख लो चलो जलो नमस्ते मास्टर साहब नमस्ते आये राय साहब अरो बहुता कहा तो आप किसे पढ़ाते रहे जी आप और नहीं तो किसको पढ़ा था फिर तो जनाब रिंग मास्टर साहब आप उल्टे पढ़ते रहे जा मतलब मतलब यह कि यह मेरा बच्चा नहीं था फिर किसका था यह उसी से पूछी वही बताएगा आपको आपने ठीक ही कहा था कि आप अपने लड़के को बिल्कुल बदला हुआ पाएंगे वह वाकी बदला हुआ है अब इस लड़के का इलाज सिवाए इसके और कोई नहीं कि इसे जल्दल देर यहां से बाहर भेज़ दिया जाए कहां है राजन मुझे नहीं मालूम होगा मैं सच कहती हूं मुझे नहीं पता तो फिर वो उसी ड्रामे में गया होगा कौनसर ड्रामा स्कूल की सोशल गैदरिंग के लिए एड मासकर साहब मुझे दावत देने तश्रीफ लाए थे फरमाते थे कि बच्चे बड़े जोरों में तैयारियां कर रहे हैं यह बदमाश एक महीने से उसी ड्रामे की तैयारी में होगा देखता हूं कैसे होता है ड्रामा सुनिये तो